दोस्तों अभी अभी एक काफी बड़ा अनाउंसमेंट आया है। एक कंपनी ने यहाँ पे thirty seven is to three के रेशियो से stock bonus अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इस स्टॉक की कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बता देता हूं। तो इस स्टॉक ने पास्ट वन ईयर के अंदर में 135% के रिटर्न्स दिए हैं, जो पिछले एक साल के हिसाब से कुछ ज्यादा ही अच्छे रिटर्न्स हैं। इस स्टॉक का करंट प्राइस 363 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 952 करोड़ की है। इस स्टॉक का जो पी रेशियो है 139 का है, जो कि काफी ज्यादा हाई है, because अगर इस कंपनी का पी रेशियो 20 के आसपास में होता तो अच्छा माना जाता। वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के बुक वैल्यू की तो वो टेन रुपीस का है। dividend यील्ड कंपनी की जीरो परसेंट की है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यानी कि R O C twenty seven point three percent and वही रिटर्न ऑन इक्विटी यानी कि आर ओ ई यहाँ पे ट्वेंटी फाइव परसेंट की है। तो कंपनी की ग्रोथ हमें डिसेंट देखने को मिल जाती है। फेस वैल्यू स्टॉक की टेन रुपीस की एंड जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो जीरो पॉइंट फोर थ्री का है, मतलब कंपनी के ऊपर जो है ज़्यादा डेट भी मौजूद नहीं है। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस यानी कि फाइनेंशियल्स की, तो लास्ट वन ईयर को कंपेयर कर लेते हैं फटाफट। तो सेल्स की बात करें जहां पे 2021 के अंदर में कंपनी की सेल्स 57 करोड़ की थी, वहीं 2022 के अंदर में बढ़कर के 84 करोड़ पे आ चुकी है। बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो जहां पे 2021 के अंदर में खाली 2 करोड़ का कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, वहीं 2022 के अंदर में बढ़कर के 5 करोड़ पे आ चुका है। वहीं अब बात कर लेते हैं कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी का नेट प्रॉफिट 2 करोड़ का था, वहीं 2022 के अंदर में जो है बढ़ करके यहाँ पे 3 करोड़ पे आ चुका है। तो 2021 में सिर्फ 2 करोड़ एंड 2022 के अंदर में 3 करोड़ पे आ गए, तो ज़्यादा फ्लक्चुएशन हमें देखने को नहीं मिली है। बट अगर आप पास्ट से कंपेयर करोगे तो कंपनी के जो नेट प्रॉफिट्स हैं वो अक्सर हमें 0 करोड़ पे देखने को मिलते आए हैं। तो कंपनी के प्रॉफिट्स करोड़ में भी नहीं होते हैं, बट लास्ट दो साल में यहाँ पे एटलीस्ट जो है कंपनी यहाँ पे करोड़ के अंदर में जो है प्रॉफिट कर रही है। बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, तो एक चीज यहाँ पे आप जरूर से गौर कीजिएगा, दिसंबर 2022 तक जो प्रमोटर्स थे वो कंपनी के अंदर में 74.85% का स्टेक होल्ड करके बैठे थे। अभी जो रिसेंट डेटा आया है, लेटेस्ट क्वार्टर का डेटा है जो मार्च 2023 वाले क्वार्टर का, उसके अंदर जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो अचानक से 43.77% पे आ चुकी है। मतलब लगभग तीन महीने के अंदर में जो है प्रमोटर्स ने अपना ऑलमोस्ट यहाँ पे जो कह सकते हो आधा स्टेक लिक्विडेट कर दिया है, आधा स्टेक जो है यहाँ पे पब्लिक के हाथ में थमा दिया है। फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो इनका भी स्टेक लगभग इन्होंने तीन गुना से अपना स्टेक कम कर लिया है। पहले जहाँ पे 1.43% का स्टेक था, अभी 0.53% पे आ चुका है। और अगर आप देखेंगे तो जो रिटेल इन्वेस्टर्स है, पब्लिक इसे खरीदती जा रही है स्टॉक को एंड 55.71% की होल्डिंग यहाँ पे अब पब्लिक के हाथ में आ गई है। इस चीज़ पर आप जरूर गौर कीजिएगा because last three months के अंदर में यहाँ पे प्रमोटर्स ने स्टॉक्स को डंप किया है, साथ ही साथ में यहाँ पे stock bonus भी अनाउंस कर दिया है ताकि इस न्यूज़ की वजह से जो है मार्केट में स्टॉक में मैनिपुलेशन हमें आती हुई देखने को मिल जाए।
इस चीज़ का ध्यान रखना इन्वेस्ट करने से पहले। अब आइए बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है हार्डविन इंडिया लिमिटेड। कंपनी का जो एनएसई कोड है वो है H A R D W Y N. वहीं अगर हम बात करें कंपनी का ऑफिशियल अनाउंसमेंट की, तो कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस किया वन एस टू थ्री के रेशियो से एंड साथ ही साथ में स्टॉक split अनाउंस किया वन एस टू टेन के रेशियो से। वन एस टू थ्री का मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी के तीन स्टॉक्स है तो ये एक स्टॉक आपको यहाँ पे bonus मिलेगा। टोटल में आपके तीन स्टॉक्स जो है चार स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे एंड वहीं उन चार स्टॉक्स पे आपको वन एस टू टेन का bonus मिलेगा, जिसकी वजह से आपकी जो चार स्टॉक्स है वो यहाँ पे चालीस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो वन एस टू टेन का यहाँ पे आपको स्टॉक split मिलेगा। टोटल अगर हम बात करें इन दोनों ही रेशियोज को कंबाइन कर दे तो आप कह सकते हो कि कंपनी ने thirty seven S to three के रेशियो से stock bonus अनाउंस किया है, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी के तीन स्टॉक्स होंगे तो यहाँ पे आपको thirty seven stocks as a bonus मिलेंगे। मतलब टोटल में यहाँ पे आपके जो तीन स्टॉक्स हैं वो यहाँ पे फोर्टी स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो कुछ इस हिसाब से कैलकुलेशन रहने वाली है। बट एक चीज़ का ध्यान रखना, मैं बार बार बता रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा रिस्की इन्वेस्टमेंट हो सकता है। शॉर्ट टर्म के लिए करना चाहते हो तो करके फटाफट एक अच्छा एग्जिट ढूंढ सकते हो। चलिए आज की वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because FinoMedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.